नमस्कार दोस्तों! शास्त्रों के अनुसार व्यक्ति का जिस दिन जन्म होता है, उस दिन के कारक ग्रह व्यक्ति के स्वभाव वा जीवन पर गहरा प्रभाव डालते हैं. तो ऐसे में जिन लोगों का जन्म शनिवार को होता है, उस पर शनीदेव का प्रभाव अधिक रहता है तो ऐसे में आज आज आपको इस वीडियो में शनीवार को जन्में लोगों के बारे में कुछ खास बातें बताएंगे जिनको सुनकर आप हैरान रह जाएंगे तो आईए जानते हैं माननेताओं के अनुसार शनीवार को जन्में लोगों का जीवन उतार चड़ाव भरा रहता है इन लोगों को जीवन में कई तरह की परिशानियों का सामना करना पड़ता है लेकिन अंत में इनकी विजय ही होती है शास्तरों की माने तो जो लोग शनिवार को पैदा होते हैं वो आलसी और संकोची होते हैं ऐसे लोग किसी भी कार्य को करने के लिए योजना तो बनाते हैं लेकिन उन योजनाओं के अनुरूप काम नहीं कर पाते लेकिन इन लोगों के खास बात आपको बता दें कि ये लोग काफी मेहनती स्वभाव के होते हैं अपनी मेहनत के दम पर ये लोग जीवन में सफलता हासिल कर लेते हैं एक और खासियत इनकी आपको बता दें कि इनके जीवन में कितने भी कष्ट क्यों ना आएं अपने हस्मुक स्वभाव के कारण ये उदास नहीं होते क्योंकि शनिवार को जन्म लेने वाले जातकों पर हमेशा शनीदेव महरबान रहते हैं इनके जीवन में परिशानियां आती तो हैं लेकिन शनीदेव की कृपा से समस्याइं दूर भी हो जाती हैं लेकिन बता दें कि शनिवार को जन्म लोग थोड़े क्रोधी सौभाव के होते हैं इन लोगों की बहुत जल्दी लोगों से अनबन हो जाती है अपनी कही बात ही इनको सही लगती है इतना ही नहीं इस दिन जन्म लोग बहुत कंजूस सौभाव के होते हैं साथ ही ये लोग अपनी बात के पक्के होते हैं, इसके अलावा ये लोग दूसरों की सहायता करने के लिए हमेशा तयार रहते हैं, साथ ही ये लोग दान पुर्णने करने में सबसे आगे रहते हैं, तो वहीं जोतिश शास्त्र के मुताबिक इन लोगों से दोस्ती करते वक्त साफधानी बरतने की जरूरत होती है वैसे तो इन लोगों के दोस्त बहुत कम होते हैं और ये अपने दोस्तों के प्रतिवफादार होते हैं ये लोग किसी को धोखा नहीं देते आगे बताते चलें कि ये लोग अंतर मुखी प्रतिभा के धनी होते हैं योग्य होते हुए भी ये मान सम्मान कम पाते हैं, ये बुरे नहीं होते परंतु कई बार परिस्तितियां इन्हें बुरा बनने पर मजबूर कर देती हैं, यही नहीं ये लोग सामानने कदके होते हैं, शिक्षा के क्षित्र में इनको काफी बाधाओं का सामना करना पड़ता हैं इतना ही नहीं जीवन के आरंभ में इन लोगों को अनेक कश्टों का सामना करना पड़ता है लेकिन इनका बुढ़ापा सुखमय होता है इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रही हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं धन्यवाद